कि असलानीकूम वीवर्स कैसे हैं आप आज मैं आपको कुरान पाक का गलाफ सीना बताऊंगी सबसे पहले हमने इसकी शेप देनी है यह कि हमें किस साइज का कुरान पाक का गलाफ चाहिए यह हमने इसका साइज बना लिया अब हमने इसको काटना है अब हमने इसके यह शेप लिया अब हमने सीधा रहके इसको काट देना यह करके अब हमने सीधा काटना इसको इस तरह हमने रहके इसको काट देना यह काट लिया है अब हमने अब हमने इसको काट लिया अब हमने इसका ये शेब बना के दिखानी है आपको कि इसका ये देखे कम्प्लीट कैसे बन जाता है ये शेब बन गई हमारी ये कुरान पाक की घुलाफ की अब हमने इसकी सिलाई करने है ये इसके हमने ये शेय बना दी है जो हमने बांधने वाला इसका बनाना है कुरान फाक को बांधने वाला गलाव के अब हमने पहले सबसे पहले इसकी सिलाई करनी है दोनों सैडों से मोड़के फिर ऐसे रखके फिर अब हमने इसको श्लाई कर देना है यह श्लाई कर दी यह अब हमने इसको सीधा रखके श्लाई कर देनी है ऐसे रखके इस श्लाई कर लिया है यह सीधी रखके स्लाई कर लेनी है इतना लंबा भी नहीं इसका रखना बस दर्मयाने साइज में यह बनानी है हमने यह स्लाई कर ली यह मकमल हो गया है अब हमने यह स्लाई करके यह कंप्लीट हो गया अब हमने इसका कवर जो है वो स्लाई करना है सबसे पहले हमने दोनों स्वैड़ों को पकड़के यह स्लाई कर दी इस तरह अब दूसरी स्वैड हमने दूसरी स्वैड हमने यह पकड़के यह स्लाई कर दी ये इसके ना धागे निकलते हैं कपड़े के जामावर के अब हमने इसको एक और सलाई लगानी है इसको मोड़के मोड़के इसकी फिर सलाई करेंगे फिर धागे नहीं निकलेंगे और पायदार हो जाएगी यह ले यह सलाई करनी है अगर इसको ओवरलाक करना हो तो ओवरलाक कर ले अगर ओवरलाक नहीं कर सकते तो इस तरह की सलाई कर ले यह देखें कितनी अच्छी सलाई हो गई है अब हम इसको मोड़ेंगे यह देखें इसको यहां रखके नोग से पकरना और मोरना शुरू कर देना यह देखें यह ने यह मोर लिए अब हमने अब जो हमने वो बनाई थी दोरी वो अब हमने आगे लगा देनी है इसलाई हो गई अब हमने दोरी को इसके उपर ही रखना है दोरी को इसके उपर रखके इसलाई होगी डोरी जो हमने पहले इसलाई करके रखी वी थी वो इसके उपर रखेंगे जे ऐसे रखके इसकी इसलाई कर देनी है इसलाई होगी दो दफ़ा इसकी इसलाई करनी है क्योंकि यह जरा मजबूत हो जाए है यह कंप्लीट हो गई अब हमने दागे काट लेने हैं सारे अब हमने क्या करना है कि इसके आगे हमने एक फूल बना के लगा देना है यह देखे इसको डबल कर लिया डबल करके इसके अंदर वारी सैड पर यह जो पाइपिंग बनाई थी वो रखनी है यह रख ली अब सलाई कर लेनी है इसकी इसके सलाई लगा देनी है इसको भी हमने डबल सलाई करनी है क्योंकि दागे ना निकले और यह आगे से मजबूत रहे है यह लिए डबल दागा डबल सलाई हो गई अब हमने इसको सीधा करना है सीधा करके यह काट लिया यह आगे हमारा फूल बन गया है यह हमारा कुरान पा का गलाफ कम्पलीट कितना खूबसूरत बन गया है यह घर में आप तियार कर सकती है और कितना प्यारा लाग रहा है यह देखे आप खुद घर में तियार कर सकती है इसको माशाला कितना प्यारा है मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें और इस वीडियो को जतना हो सकता है शेयर करें ताके जिन लोगों को गलाफ नहीं बनाने आते कुरान पाक के वो ट्राइक करें अल्ला हाफिज